हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी के ATS CLASSES में। इस वीडियो में लोग डिस्कस करने वाले हैं लेक्चर नंबर नाइन आपका वेल्डिंग का। टोटल एट लेक्चर जो है वो कंप्लीट हो चुका है और धीरे धीरे अब हम लोग यहाँ पे वेल्डिंग का जो पोर्शन है वो हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। और फिर जितने भी सारे टॉपिक के जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो RRB JE में आए हैं, चाहे SSC JE में आए हैं, उसका तो मैं प्रैक्टिस आपको करवा रहा हूँ। कहाँ पे? टेलीग्राम पे करवा रहा हूँ। आपको पता ही होगा बहुत सारे लोग अटैम्प्ट भी कर रहे हैं वहाँ पे। तो बस जैसे ही ये सारे फिर आपके जो रेजिस्टेंस वेल्डिंग हम लोग आज पढ़ने वाले हैं लेक्चर नंबर नाइन में, उसके बाद और दो से तीन लेक्चर में आपके सारा वेल्डिंग का पोर्शन क्लियर होगा। उसके बाद फिर सारे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक बार मैं करवा दूँगा, ठीक है। तो चलो इसके पहले हम लोगों ने जो डिस्कस किया हुआ था सारे का मैं जो आपके वीडियो जो आपको प्लेलिस्ट में एक जगह पे मिल जाएगी, प्लेलिस्ट पे जाना और Metrology वाला जो पोर्शन है, चाहे आपका वेल्डिंग का पोर्शन है, ये दोनों का जो प्लेलिस्ट आपको जाओगे तो वहाँ पे सारे वीडियोस कंप्लीट मिलेंगे और ये मोर देन सफिशिएंट आपके RRB JE के प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और इतना विश्वास रखो कि जितना उसमें करवाया गया है वो भाई काफ़ी है। और सिर्फ आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उन कंसेप्ट को पढ़ो और क्वेश्चंस लगाओ और कुछ नहीं करना आपको। तो इसके पहले हम लोगों ने जब वेल्डिंग हम लोगों ने पढ़ा था तो वेल्डिंग का जब हम लोगों ने तीन तरह के जो टाइप के वेल्डिंग के आपके थे, सॉलिड स्टेट, लिक्विड स्टेट जिसको हम लोग फ्यूजन स्टेट बोलते थे, ठीक है, और सॉलिड प्लस लिक्विड। फिर हम लोगों ने देखा था कि भाई लिक्विड स्टेट में भी इसके तीन क्लासिफिकेशन थे, एक आर्क वेल्डिंग था, एक आपका केमिकल रिएक्शन था और third one is resistance welding. तो उस इसीलिए आज हम लोग यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, रेजिस्टेंस वेल्डिंग पढ़ेंगे। तो लिक्विड स्टेट का वेल्डिंग जो है वो हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर बचेगा कौन सा, सॉलिड स्टेट और सॉलिड प्लस लिक्विड। तो देखो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में सबसे पहले आपको ये क्लास टाइप्स ये आपको याद होना चाहिए कि इसमें स्पॉट वेल्डिंग होती है, seam welding, projection welding, flash butt और इलेक्ट्रोस्लैग। क्वेश्चंस कभी-कभी बहुत ज़्यादा SSC JE में बहुत ज़्यादा आया हुआ है, तो बहुत ज़्यादा ये भी चांस रहता है कि ये क्वेश्चंस आपके RRB JE में भी देखने को मिल सकते हैं। कि क्वेश्चंस पूछ लेता भैया कि टोटल आपको मान लो यहाँ पे तीन ऑप्शन दे दिया है कि भाई टिग वेल्डिंग दे दिया है, मिग वेल्डिंग दे देगा आपको, प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग दे देगा और एक यहाँ पे दे देगा इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग। क्वेश्चन ये पूछ लेगा बताओ इनमें से कौन सा वेल्डिंग जो है वो रेजिस्टेंस वेल्डिंग है। तो आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोस्लैग जो होता है वो किस पे आता है, रेजिस्टेंस वेल्डिंग में होता है। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो चलिए एक एक करके सारे वेल्डिंग हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि भाई कौन सा वेल्डिंग जो यहाँ पे क्या काम करता है। तो फर्स्ट वन जो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं स्पॉट वेल्डिंग। तो देखो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस जो वर्ड यहाँ पे आया हुआ है, तो आपको यहाँ पे एक चीज़ ये समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर जो हीट वगैरह जो भी हम लोग जनरेट करेंगे और हीट जनरेट करके जो हम लोग मेटल को जो यहाँ पे मेल्ट करेंगे, ताकि जो हम लोग को या तो, अ, मेल्ट करके हम लोग को गैप को फिल करना होगा या तो सेम बेस मेटल को ही मतलब मेल्ट करके जॉइंट करना होगा। तो वो जो हीट जो हम लोग यहाँ प्रोड्यूस करेंगे वो उसका मेथड क्या होने वाला है, यहाँ पे रेजिस्टेंस होने वाला है। तो इसीलिए इस वेल्डिंग का जो हम लोगों ने नाम दिया क्या, रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो है नाम दिया हुआ है। क्लियर है। चलो तो सबसे पहले हम देखेंगे, अ, स्पॉट वेल्डिंग का सेटअप देखते हैं। और स्पॉट वेल्डिंग देखो, मैं जब यहाँ पे आपका एमसीएफ गया था, मॉडर्न कोच फैक्ट्री, जो यहाँ पे प्रोडक्शन यूनिट आपकी रेलवे की है, जहाँ पे आप जो रेड कलर की जो कोचेस होती है ना, रेड कलर की जो कोच होती है वो जिसको हम लोग एल एच बी कोच बोलते बोलते हैं, वहाँ पर बनती है। तो वहाँ पे आपका पूरा वो सारा चीज़ एक एक चीज़ बनता है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा वेल्डिंग का जो है यूज़ होता था। तो स्पॉट वेल्डिंग का हम लोग वहाँ पे क्या देखते हैं, जो सीट मेटल्स होते थे, जो सीट मेटल जैसे होता था कि भाई वॉल बना दिया, जैसे मान लो कोई कोच होगा, देखते कोच में बैठते तो खिड़की के साइड वॉल होता है, ठीक है। उसके बाद भाई ये वॉल होता है, उसके ऊपर फिर ये आपकी यहाँ पे रूप लगी हुई रहती है, रहती है कि नहीं। तो यहाँ पर जो वेल्डिंग का जो प्रोसेस हो रहा था ना, वहाँ पे जो वेल्डिंग हम लोगों ने देखा था वो स्पॉट वेल्डिंग का प्रोसेस होता था। तो ये स्पॉट वेल्डिंग कैसे होगा वो देखने वाले हम लोग। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर देखो एक रोकर आर्म आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड दिख रहे होंगे, ये दोनों ही इलेक्ट्रोड नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है। और अगर आपको पता होना चाहिए, अगर आपने मशीन डिजाइन पढ़ा है तो देखो अगर कोई मान लो ये वर्क पीस है और कोई दूसरा ये वर्क पीस है, और अगर किसी दो वर्क पीस को हमको ज्वाइंट करना तो कुछ इस तरीके से हो सकता है, ठीक है। और कोई दो वर्क पीस को अगर ज्वाइंट करना है तो भाई कुछ इस तरीके से हो सकता है, और भी कुछ हो सकता है क्या। तो देखो इस वाले को हम लोग बोलते हैं बट वेल्डिंग, क्या बोलते हैं, सॉरी लेफ्ट जॉइंट, इसको बोलते हैं क्या, लेफ्ट जॉइंट। लेफ्ट मतलब भाई एक के ऊपर दूसरे को रख दिया, ये साइड बाय साइड जॉइंट होता है, इसको बोलते हैं क्या, बट जॉइंट बोलते हैं। और ये आपको याद होगा क्या, इसको, इसका क्या नाम है बताइए ज़रा भाई। ये हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ा भी था बहुत डिटेल में कि यहाँ पे टॉय होता है, उसके बाद ये यहाँ पे रूट होता है, ये दोनों डिस्टेंस लेग कहलाते हैं, ये वेल्ड फेस होता है, इसको थ्रोट बोलते हैं। तो अगर आपको याद नहीं आ रहा होगा तो याद भी बता देते हैं, ये फिलेट होता है। क्लियर हो गया। तो भाई यहाँ पर भी उसी तरीके से एक वर्क पीस ये दिख रहा होगा, दूसरा वर्क पीस ये दिख रहा होगा, एक के ऊपर दूसरा रखा हुआ है, और ये दो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है, और यहाँ से पावर सप्लाई दिया जा रहा है एक इलेक्ट्रोड को, और एक नीचे वाला जो आपका सब इलेक्ट्रोड है नीचे वाले को दिया जा रहा है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप देख सकते हो R one, R two, R three आ रहा है। ये क्या होता है भाई, ये जो इलेक्ट्रोड है, ये जो इलेक्ट्रोड है वो सबसे पहले ये वाला जो ऊपर वाला वर्क पीस है ना उसके कॉन्टैक्ट में यहाँ पर आया होगा, जिसके लिए उसी के लिए इसके रेजिस्टेंस आर वन हो गया। Are to resistance क्या शो कर रहा होगा कि दो वर्क पीस के बीच में जो कॉन्टैक्ट आ रहा है तो उसमें जो रेजिस्टेंस आए हैं तो वहाँ पे are to हो गया, और आर थ्री शो कर रहा होगा आपका, आर थ्री यहाँ पे किसको शो कर रहा है भाई बताइए। देखो हाँ are to जो है ना ये वर्क पीस जो आपका मान लो अगर ऊपर वाले को आप टू ले लेते हो, नीचे वाले को वन ले लेते हो, तो टू का जो है थ्री के रेस्पेक्ट में, मतलब टू वाला में एक रेजिस्टेंस आएगा और थ्री वाला में भी एक रेजिस्टेंस आएगा। तो यहाँ पर आप जो यहाँ पर रेड कलर का एक डॉट दिख रहे हो ना, यहीं पे हम लोग रेजिस्टेंस करके इन दोनों ही बेस मटेरियल जो होता है इसी को हम लोग मेल्ट करेंगे। थोड़ा सा देखोगे भी कैसे करते हैं। और मेल्ट करने के बाद फिर थोड़ा सा टाइम के बाद ये जो आपके यहाँ पे दिख रहे हैं ना ये इलेक्ट्रोड, इसको क्या करता है ये यहाँ पे प्रेस करेगा, और प्रेस करने के बाद यहाँ पर जो ये मेल्ट हुआ ना वो क्या हो जाएगा ये आपस में चिपक जाएगा, मतलब यहाँ पर ये क्या हो जाएगा वेल्डिंग हो जाएगी। तो ये जो वेल्डिंग, ये जो एरिया जो यहाँ पे आपका वेल्डिंग के लिए जो आया हुआ है उस एरिया को यहाँ पर क्या बोलते हैं, वेल्ड नगेट बोलते हैं, nugget, N U G E T, nugget, ठीक है। तो आपको नहीं लग रहा ये वाला जो यहाँ पे मेल्ट जैसे ही हुआ रेजिस्टेंस के कारण, हम लोग रेजिस्टेंस प्रोड्यूस कैसे हुआ भाई, मतलब हीट कैसे प्रोड्यूस हुआ, तो हम लोग यहाँ हाई पावर ऑफ मतलब इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर सप्लाई करते हैं और इलेक्ट्रिक सप्लाई जैसे यहाँ पे करते हैं तो इस वाले जो आपका यहाँ पे दोनों वर्कपीस के बीच में जो कॉन्टैक्ट है उसमें रेजिस्टेंस क्रिएट होता है, उसी रेजिस्टेंस को फिर हम लोग के कारण जो है हीट प्रोड्यूस होता है और उस हीट प्रोड्यूस होने के बाद फिर जैसे ही वो यहाँ पे बेस मटेरियल मेल्ट होता है दोनों तरफ से यहाँ पे आके इसको प्रेस कर देंगे, दबा देंगे, तो यहाँ पे आपका ये जो है इस तरीके से वेल्ड नगेट फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इस तरह से आप मान लो बहुत बड़ा इस तरीके से अगर आपका वर्क पीस है, दो वर्क पीस है और आपका लेफ्ट जॉइंट करना है, तो बहुत सारे आप इस तरीके से वेल्ड नगेट जो है वहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हो। बट इसमें प्रॉब्लम ये आती है, ठीक है, आप वेल्ड नगेट तो यहाँ पे वेल्ड नगेट मतलब क्या है, ये आपका वेल्डिंग का जो एरिया है उसको वेल्ड नगेट बोल रहे हैं, लेकिन इसमें क्या है ना कि देखो आपको लग रहा होगा कि ये जो नगेट जो फॉर्मेशन यहाँ पे हो रहा है ये एक दूसरे से दूर हो रहे हैं, मतलब यहाँ पे जो है ना लीक प्रूफ जॉइंट जो है, लीक प्रूफ जॉइंट का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है, ठीक है। लेकिन हम लोग आपको याद होना चाहिए कि मैंने बताया था कि सीट मेटल जो होता है, सीट मेटल का ऑपरेशन में स्पॉट वेल्डिंग का यूज़ किया जाता है। और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस थ्री मतलब ये जो नीचे वाला बॉटम वाला जो वर्कपीस है उसमें जो रेजिस्टेंस थ्री जो प्रोड्यूस होगा ना वो आर वन और are to से ज़्यादा होगा। और मटेरियल का जो बेस मटेरियल जो रहता है थिकनेस, सीट मटेरियल का मतलब होता है क्या, बहुत पतला सा सीट देखते नहीं हो कि जहाँ फैब्रिकेशन वगैरह होती है वहाँ पर सीट रखी होती है और एक के बाद ये एक के एक के ऊपर दूसरा रख दिया गया है और बहुत सारा इस तरीके से यहाँ पे स्पॉट वेल्ड करके क्या किया जाता है, उनको कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो रेलवे के जो कोचेज होती है उनमें जो सेल बनता है, जो कोच आप बैठते हो ना वो तो पूरा फिनिशिंग है, लेकिन उसके पहले जब वो पूरा बनता है ना तो वहाँ पर बहुत सारे वेल्डिंग का ऑपरेशन होता है। तो वो जो रूफ होता है, जो छत होता है, उसमें जो आपका कनेक्ट किया जाता है, आपका सीट मटेरियल, सीट जो रहते हैं उसको स्पॉट वेल्डिंग की तरह मतलब हेल्प से किया जाता है। इसमें करंट देखो बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में सप्लाई किया जाता है, दस हज़ार से लेकर पचास हज़ार एम्पियर वोल्टेज रहता है, पाँच से दस वोल्ट। और टाइम लग, जो है जीरो पॉइंट जीरो फाइव से लेकर जीरो पॉइंट फाइव सेकंड तक रखते हैं। उसके बाद फिर हम लोग जब मेल्ट हो जाता है तो फिर हम लोग क्या मतलब इसको प्रेस करके रखते हैं इतना टाइम तक, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है देखो कि जैसे ये मान लो दो वर्क पीस है, दोनों की थिकनेस टी है, तो ये वाला आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्या बन गया भैया, यहाँ पर आपका वन बन गया वेल्ड नगेट। लेकिन क्या होता है आपको यहाँ पे दिख सकता है कि ये जो इलेक्ट्रोड है ना, ये ऊपर वाला इलेक्ट्रोड है चाहे नीचे वाला इलेक्ट्रोड है, कि ये जब वर्कपीस के कॉन्टैक्ट में आएगा तो बहुत ज़्यादा ये चांस रहता है कि इस इलेक्ट्रोड का भी इंडेंटेशन मतलब इस सीट मटेरियल में हो जाता है, क्योंकि भाई इलेक्ट्रोड तो यहाँ पे पिघलता नहीं है, तो ये जो इलेक्ट्रोड है इस वर्कपीस को नहीं लगता कि नीचे को धंसा देगा, तो उसको बोलते थे इंडेंटेशन, ठीक है। और ये वाला जो फॉर्मेशन हुआ ये हो गया आपका वेल्ड नगेट हो गया। और यहाँ पर ये क्या दिखा रहा है आपका कि भाई इतना जो है इलेक्ट्रोड जो है उस मटेरियल के अंदर में धंस गया होगा, फिर ये इलेक्ट्रोड उठता होगा, फिर कहीं दूसरा जो आपका सीट मटेरियल का पोजीशन होगा वहाँ पे जाके फिर वो उस तरीके से रेजिस्टेंस के कारण हीट को प्रोड्यूस करता होगा। और रेजिस्टेंस प्रोड्यूस क्यों हो रहा है, क्योंकि हम लोग बहुत ही हाई करंट जो है हम लोग देखा भी वहाँ पे सप्लाई कर रहे थे, उसके कारण हीट का प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहा है। जैसे ही बेस मटेरियल मेटल मेल्ट हो रहा है, हम लोग वहाँ पर क्या करते रहे, उसको भाई तुरंत प्रेस करते रहे। तो अगर पूछा जाएगा जो डायमीटर जो नगेट का रहता है वो कितना हो सकता है, ये जो नगेट यहाँ पे होता है, तो उसको generally six times of under root T, T का मतलब होता है ये थिकनेस ऑफ बेस मटेरियल। तो ये क्वेश्चन जो है SSC JE में पूछा गया, इसलिए आपको ये डेटा याद रहना चाहिए। अगर पूछ लिया कि हाइट बताओ कितना होगा, तो आपको मैंने बताया क्या कि ठीक है, तो ये जो पूरा मान लो ये हाइट है, लेकिन जो इलेक्ट्रोड जो आपका इस वर्क पीस के ऊपर में आपको दिख रहा होगा, ये जो मैंने यहाँ पर डॉट करके रखा हुआ है, ये डॉट करके ये वाला जो पोर्शन है और ये वाला पोर्शन है, इसको ये तो इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड जो है इसको धसाया है किसको, दोनों सीड मेटल को। तो हाइट जब हम लोग ये वाला हाइट कैलकुलेट करने वाले हैं इस नगेट का, ये वाला जो हाइट हम लोग कैलकुलेट करेंगे कि भाई इसका हाइट कितना है, तो उसमें क्या होगा, टू टाइम्स थिकनेस इस किसी भी एक जो आपका बेस मटेरियल है उसका माइनस इंडेंटेशन, और, और इंडेंटेशन जो होती है तो ये कितना होता है टेन परसेंट ऑफ थिकनेस। मान लो अगर सिर्फ थिकनेस ही उस मटेरियल का दिया हुआ है तो हमें पता है कि इंडेंटेशन जो होती है स्पॉट वेल्डिंग में वो कितना होता है दस परसेंट ऑफ थिकनेस। मान लो दस एम एम का थिकनेस है, दस एम एम का सपोज पहली बार तो यहाँ पर करते नहीं है, थिकनेस जो मटेरियल का कितना से कितना होना चाहिए, वन से टू एम एम का होना चाहिए। क्लियर है। चलो तो ये सारा चीज़ अब यहाँ पर पूछा जाता है कि ठीक है, अब सारा चीज़ हमको यहाँ पे बताना है कि कैसे कौन कौन सा साइकिल हो रहा है, ठीक, कि मतलब जो जब यहाँ पर दो आपका लैप, जो लैप जॉइंट यहाँ पर आता है बना हुआ रहता है आपका लैप जॉइंट जो दो वर्क पीस के बीच में बना हुआ है, और जो हम लोग यहाँ पर प्रोसेस कर रहे हैं और यहाँ पर जो आपका इलेक्ट्रोड लगे हुए रहते हैं, कौन कौन सा प्रोसेस होता है। तो देखो सबसे पहले स्क्यूज टाइम होता है। स्क्यूज टाइम में क्या होता है भैया यहाँ पर कि हम लोग क्या करते हैं ना कि थोड़ा सा उसमें स्क्यूज टाइम में क्या करेंगे भैया कि स्क्वीज टाइम के स्क्वीज टाइम में मतलब थोड़ा सा उसको दबाते हैं, ठीक है, प्रेस करते हैं किसको, ये जब के दोनों जो आपके इलेक्ट्रोड जो होल्डर थे ना उसको, उसके द्वारा उन दोनों ही बेस मटेरियल्स को। उसके बाद डब्लू मतलब होता है वेल्ड टाइम, वेल्डिंग करने के लिए टाइम देते हैं उसको छोड़ देते हैं, फिर एक होल्ड टाइम मतलब दबा के फिर थोड़ा सा उसको रखना पड़ता है दोनों ही मटेरियल को, और फिर जो पावर सप्लाई को ऑफ कर देते हैं। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए जो स्पॉट वेल्डिंग में जो आपको साइकिल जो कंप्लीट होती है टोटल कितने साइकिल होते हैं, one two three four, clear है। और वेल्ड टाइम जो होता है वो लगता है thirty percent of cycle time. आपको पता होगा कि साइकिल टाइम जो टोटल जो यहाँ पे चारों का दिख रहा होगा उसका थर्टी परसेंट टाइम जो है वेल्ड टाइम में लग जाता है, मतलब ज्वाइनिंग के टाइम में लग जाता है। और यहाँ पे वही अगर वॉल्यूम की बात करेंगे अगर हम लोग नगेट का तो pi by four D square into H, और आपको पता है डायमीटर जो होती है नगेट का वो कितना होता है six time of under root T, और हाइट जो होती है इंडेंट तो निकालना होता है two times T minus indentation. और इंडेंटेशन जो यहाँ पर लेने वाले हैं ये कहाँ से निकलेगा, ये इंडेंटेशन जो होता है ये टेन परसेंट जो रहती है ऑफ थिकनेस होता है, ठीक है, ten percent of thickness, clear है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चंस क्या क्या पूछेगा। अब यहाँ पर जो है हीट रिक्वायर्ड टू मेल्ट, तो भाई एम सी डेल्टा टी चाहिए और लेटेंट हीट चाहिए मास इंटू एल, ठीक है। और हीट सप्लाई हो रहा है भाई आई स्क्वायर आर टी, तो ये अगर मेल्टिंग एफिशिएंसी पूछ लिया तो मेल्टिंग एफिशिएंसी जो होता है वो हीट रिक्वायर्ड फॉर मेल्ट और हीट रिक्वायर्ड फॉर सप्लाई होता है, ठीक है, रेशियो दोनों का होता है। अब तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं और क्या बोलते हैं इसमें क्वेश्चंस क्या पूछे जाते हैं वो देखेंगे। देखो अगर हमको कोई भी सीट मेटल है तो to produce a lap joint this techniques can be use, मतलब अगर जहाँ पे हमको लैप जॉइंट के में अगर हमको क्या करना हो उसको लैप जॉइंट प्रोड्यूस करना हो तो सीट मेटल में, तो हम लोग जो आपकी वेल्डिंग है स्पॉट वेल्डिंग उसका यूज़ करते हैं। और उसका टू वर्क पीस जो होते हैं यहाँ पे which are to welded is provided between two copper electrodes. यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो आपने देखा नीचे में ये जो दोनों इलेक्ट्रोड्स थे वो दोनों इलेक्ट्रोड्स किसके थे, कॉपर के इलेक्ट्रोड्स थे। अब यहाँ पे हाई रेट जो है था करंट हम लोग सप्लाई करते हैं बहुत ही स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ टाइम के कारण, और जैसे ही हीट विल जनरेट होता है उन दोनों ही जो आपके यहाँ पे लैप जॉइंट पे जो यहाँ पे ये जो कॉन्टैक्ट यहाँ पे जैसे ही हीट का जनरेशन होता है यहाँ पे, और सबसे ज़्यादा हीट का जनरेशन यहीं पे आर थ्री वाला में आपका होता देखा था आपने, आर थ्री में जो हीट का जनरेशन होता था वो आर वन और आर टू से भी ज़्यादा होता था, और आर, आर थ्री है क्या, वो कॉन्टैक्ट पॉइंट है बेस मटेरियल वन और बेस मटेरियल टू का, क्लियर है। तो जैसे ही हीट विल भी जनरेट होता है, contact of the two work pieces, two work piece का जो कॉन्टैक्ट होता है वहाँ पे हीट जनरेट, जनरेट होता है, और ड्यू टू कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस के कारण, ठीक है। और जैसे हम लोग को सफिशिएंट जो है अमाउंट ऑफ जो हीट हमें मिल जाती है तो उसके बाद जो पावर सप्लाई हम लोग कर रहे थे ना वो उसको ऑफ कर देते हैं। पावर सप्लाई कहाँ, जो इलेक्ट्रोड्स में कर रहे थे, और एक्सटर्नल प्रेशर हम लोग बाहर से दबाते हैं तो उसके कारण प्रोड्यूस होता है joint between two work pieces below the electrodes. तो यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि टोटल इसमें जो चार साइकिल होते हैं, पहले तो स्क्यूज, स्क्यूज देखा आपने, ठीक है, पहला आपने देखा एस फॉर स्क्यूज, स्क्यूज मतलब होता है भाई दबाना, खरो दबाना होता है, ठीक है। उसके बाद आपने देखा वेल्ड टाइम देखा, उसके बाद आपने और क्या देखा यहाँ पे, देख लो, देख सकते हो आप यहाँ पे स्क्यूज देखा आपने, उसके बाद वेल्ड टाइम देखा, फिर होल्ड टाइम। ऐसा नहीं है कि भाई इलेक्ट्रोड ने दबाया तो तुरंत मतलब हटा देना, नहीं, थोड़ा सा वेल्ड टाइम जैसे ही हम लोग वेल्ड, अ, प्रेस करेंगे उसका थोड़ा देर वेल्डिंग जब हो जाएगी तो थोड़ा देर उसको क्या करना, होल्ड भी करना है उस इलेक्ट्रोड्स को, और फिर तुरंत उसके बाद क्या कर देना, अ, मतलब पावर सप्लाई को जो है वो ऑफ कर देना। तो ये जो चार साइकिल है, चार साइकिल में जो आपकी पूरी स्पॉट वेल्डिंग का प्रोसेस, प्रोसेस जो है कंप्लीट होती है, squeeze, weld time, hold time और ऑफ टाइम। और यहाँ पर जो है RRB JE जो आपकी क्वेश्चंस पूछ चुकी है कि बताइए कि जो स्पॉट वेल्डिंग होती है उसमें टोटल कितने साइकिल्स होते हैं, तो आपको याद आना चाहिए टोटल चार साइकिल होती है, क्लियर है। अब इसमें क्या लीक प्रूफ जॉइंट प्रोड्यूस हुआ, नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वेल्ड नगेट जो यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा था भाई वो एक मतलब बोल सकते हो स्पेस में हो रहा है। लीक प्रूफ जॉइंट मतलब क्या हो गया कि भाई मान लो कि जो आप, आप जो बहुत सारा टैंक देखते हो फ्यूल वगैरह जो लेके जाता है, ठीक है, टैंकर सब में, उन टैंकर सब में क्या फ्यूल भाई लीक करता है, नहीं करता, तो वो क्या लीक प्रूफ जॉइंट हो गया। जैसे कि गैस सिलेंडर है, गैस सिलेंडर में से क्या गैस लीक करेगा, नहीं, तो उसमें भी जो वेल्डिंग किया गया होगा वो लीक प्रूफ आपका जो वेल्डिंग है वो किया होगा। तो हम लोग देखेंगे कि जब हम लोग सीम वेल्डिंग पढ़ेंगे ना, ये वाले वेल्डिंग, तो वहाँ पर जो है लीक प्रूफ जो है जॉइंट पॉसिबल होती है। कैसे होगा आगे देखने वाले हैं। और इसमें क्या आती है, एक पॉसिबिलिटी बनती है इंडेंटेशन। हमने बोला था कि ये जो मतलब खरोच जो है मतलब वर्क पीस और इलेक्ट्रोड के बीच, मतलब इलेक्ट्रोड क्या होता है भाई, इलेक्ट्रोड यहाँ पे कॉपर का इलेक्ट्रोड यूज़ कर रहे हो तो ये क्या होता है सीट मेटल को धंसा देता है अंदर की ओर। आप मतलब थोड़ा थोड़ा मतलब रफ भाषा में समझो कि थोड़ा सा यहाँ पर क्या क्या इस जो सीट मेटल जहाँ पर भी ये वेल्डिंग जहाँ नगेट फॉर्मेशन करेगा तो क्या करेगा, दबा देगा, नहीं समझ रहे हो, थोड़ा सा दबा देगा तो थिकनेस मतलब जो ओरिजिनल थिकनेस रहती है उसके कंपेयर में जो थिकनेस रहेगी आपका उस वेल्ड नगेट की वो थोड़ी सी कम रहेगी, क्योंकि वहाँ पर वो क्या हो जा रहा है, इंडेंटेशन हो रहा है। इंडेंटेशन मतलब क्या हो जा रहा है कि इलेक्ट्रोड जो होता है वर्क पीस में थोड़ा सा धंस गया। क्लियर है। अगर हमको लैप जॉइंट करना sheet metals in automobile bodies and refrigerator bodies तो हम लोग स्पॉट वेल्डिंग का यूज़ करेंगे। अब सीम वेल्डिंग में देखो नॉर्मली क्या होता है, कुछ नहीं होता भैया, यहाँ पर दो रोलर होते हैं, ये आपका सिलेंड्रिकल फॉर्म में रहता है, इसमें पावर सप्लाई की जाती है और इसमें भी इस तरीके से लेप जॉइंट रहता है। लेकिन क्या होता है यहाँ जो आपका रोलर है ये कंटिन्यूसली कॉन्टैक्ट में ये घूमते रहते हैं घूमते रहते हैं, जिसके कारण यहाँ पर जो क्या है ना कि कंटिन्यूस नगेट नगेट जो यहाँ पे फॉर्मेशन होता है। और इसमें भी जो आपका पावर सप्लाई करके हीट का मतलब हीट रेजिस्टेंस के कारण जो है कॉन्टैक्ट पे हीट का हीट आता है, जैसे ही मतलब हीट प्रोड्यूस होता है तो बेस मटेरियल मेल्ट होता है, मेल्ट होने के बाद ये क्या होता है कंटिन्यूसली ये जो आपका रोलर चलते जा रहा है तो भाई वो दबाता चले जा रहा है, तो आपका यहाँ पे जो कंटिन्यूसली दबाता चले जा रहा है तो जो आपका जो जॉइंट है लैप जॉइंट वो फॉर्मेशन होता चले जा रहा है। और ये एक तरह का मतलब क्या लीक प्रूफ, मतलब यहाँ पे जो हम लोग टैंकर वगैरह जो रहती है, फ्यूल के जो टैंक वगैरह होते हैं जिसमें पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स वगैरह डाले जाते हैं, तो इसमें जो है या गैस सिलेंडर जो हम लोग घरों पे यूज़ करते हैं उसमें जो वेल्डिंग किया गया होगा तो सीम वेल्डिंग की हेल्प से हम लोग लीक प्रूफ, मतलब कोई भी लीक जो है नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांस रहती है कि ये जो नगेट का फॉर्मेशन हो गया कि एक नगेट के ऊपर दूसरा नगेट जो यहाँ पे क्या ओवरलैप कर जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉपर जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं वो कंटिन्यूसली इन दोनों ही वर्क पीस के कॉन्टैक्ट में रहते हैं। ठीक है, वेलोसिटी की बात करें तो पाई डी एन बाई सिक्सटी और वेलोसिटी जो नॉर्मली यहाँ पे फाइव मीटर पर मिनट लेके चलते हैं। क्लियर हो गया आपका? चलो ठीक है, तो अब देखते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या थे उसको बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे यही रहा मेरे भाई कि जो दो वर्क पीस रहते हैं यहाँ पे, जो टू वर्क पीसेस है ना, तो इसको कहाँ पर प्रोवाइड करते हो, तो इसको हम लोग प्रोवाइड करते हैं between two copper electrode which are in the form of rollers और व्हील। तो इसमें भी सीम वेल्डिंग में जो, लेकिन यहाँ पर भी कॉपर के ही इलेक्ट्रोड्स है, बट यहाँ पे किस फॉर्म में भैया, रोलर मतलब सिलेंड्रिकल फॉर्म में है या व्हील के फॉर्म में है। ठीक है, इस तरह के सर्कुलर, सिलेंड्रिकल नहीं बोलेंगे, मतलब व्हील के फॉर्म में बोलेंगे या तो रोलर्स बोलेंगे। ठीक है, क्या है उसके बाद जब हम लोग हाई रेट करंट यहाँ पर भी सप्लाई करेंगे तो हीट जो है जनरेट होगा कहाँ पे, कॉन्टैक्ट सरफेस पे होगा। अब दोनों ही जो आपके वर्क पीस है। उसके बाद जैसे यहाँ पे हमें तो पता है कि जो आपके जो यहाँ पे रोलर है वो रोलर क्या होगा, कंटिन्यूसली आपका रोलिंग प्रेशर अप्लाई करने वाला है किस पे, वर्क पीस और work piece to produce a nugget. तो यहाँ पे कंटिन्यूसली जब वो प्रेशर अप्लाई करेगा घूमते जाएगा भाई यहाँ पे, और ये घूमते चले जाएगा, ये वाला आपका जो है कंटिन्यूसली यहाँ पे आपका प्रेशर इस पर अप्लाई करेगा, तो वहाँ पे जो नगेट जो फॉर्मेशन होगा, तो एंड ड्यू टू कंटिन्यूस जो कॉन्टैक्ट बना हुआ रह रहा है यहाँ पे कंटिन्यूस कॉन्टैक्ट किसके किसके बीच में कंटिन्यूस यहाँ पे कॉन्टैक्ट बन रहा है, कंटिन्यूस कॉन्टैक्ट जो बन रहा है वो roller with respect to work piece का बन रहा है, ठीक है। तो नगेट जो यहाँ पे can be overlapped and leak proof joint जो है यहाँ पे कैन बी प्रोड्यूस्ड। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे यही क्वेश्चन आपको बार बार पूछा जाता है किसी ना किसी एग्जाम में कि बताओ कि लीक प्रूफ जॉइंट जो होता है, या फिर पूछ लेगा कि बताओ फ्यूल टैंक जो हो गया, या तो एग्जॉस्ट पाइप इन ऑटोमोबाइल, या तो भाई घरों में जो गैस सिलेंडर होती है तो उसमें जो वेल्डिंग किया जाता है वो किस प्रोसेस से किया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि भैया लीक प्रूफ जॉइंट जो है वो किस वेल्डिंग से प्रोसेस पॉसिबल है ना, रेजिस्टेंस वेल्डिंग, और रेजिस्टेंस में से किस वेल्डिंग में ना, सीम वेल्डिंग में। क्लियर हो गया? चलो वेरी इंपॉर्टेंट मेरे दोस्त। अब बात करते हैं क्या प्रोजेक्शन वेल्डिंग में। देखो प्रोजेक्शन वेल्डिंग में क्या होता है, किसी पे भी मान लो कि कोई भी यहाँ पर एक सीट है, दूसरा एक सीट है। अब इन दोनों को हमको भाई क्या करना है ना, बहुत बड़ा बड़ा सीट है और दोनों को हमको एक दूसरे के में वेल्ड करना है। तो क्या करते हैं, जो पहला सीट रहता है उसको भाई इस तरीके से फ्लैट छोड़ देते हैं, तो जो दूसरा सीट रहता है ना उसमें इस तरीके से जो ये आपको निकला हुआ दिख रहा है, इसको जो जो ये आपको निकला हुआ पार्ट जो यहाँ पे दिख रहा है, इसको यहाँ पे टेक्निकल टर्म बोलते हैं, एम्बोसिंग बोलते हैं, ठीक है। एम्बोसिंग जो है ये एम्बोसिंग टेक्निक होती है जहाँ पे इस तरीके से जो पार्ट्स को जो है बनाया जाता है, ये वाली जो आपकी पार्ट्स है। और उसके बाद क्या किया जाता है कि दो इलेक्ट्रोड्स यहाँ पर भी रहेंगे, मतलब यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा होगा, ये जो बीच में आपको यहाँ पे गैप दिख रहा होगा, ये तो आपका सीट मटेरियल हो गया, ये भी, ये भी, और बीच में आपको ये वाला क्या दिख रहा होगा, यहाँ पर ये इलेक्ट्रोड दिख रहा होगा, एक इलेक्ट्रोड और ये दूसरा इलेक्ट्रोड हो गया। और ये जो दोनों ही इलेक्ट्रोड है आपको दिख रहा होगा कि एक पावर सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट है, यहाँ पर भी पावर सप्लाई कनेक्ट है। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है भाई, करंट वगैरह देंगे तो कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस में हीट प्रोड्यूस होगा। भाई यहाँ पर जैसे ये आपका जो एम्बोसिंग जो ये निकला हुआ रहा था, जैसे ये मेल्ट होगा और तो यहाँ पे बाहर से जैसे यहाँ पे प्रेशर लगाएंगे तो ये जो मेल्ट वाला पोर्शन है यहाँ पे जैसे ही इसके यहाँ पे कॉन्टैक्ट में आएगा और इस तरह से बहुत सारे यहाँ पे एक साथ हम लोग वेल्डिंग एक बड़े लंबे जो लंबा सीट भी रहेगा, बोल सकते हो साइज़ में बड़ा अगर सीट भी कोई भी है सीट मटेरियल, तो उसको हम लोग प्रोजेक्शन वेल्डिंग की हेल्प से कर सकते हैं। और उसमें एम्बोसिंग जो होता है किसी भी एक मटेरियल में एक सीट में जो प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे देख ले, देख लेते हैं कि क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। तो जो one on one of the sheet जो होता है ना, is, is to welded produce number of projection by using embossing technique. मतलब कि एक जो सीट रहता है जिसको हम लोग दूसरे के ऊपर वेल्डिंग करना है, तो उसमें हम अपने देखा था कि नंबर ऑफ अपने क्या क्या था, एम्बोसिंग टेक्निक से प्रोजेक्शंस जो होता है ना, ये प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट ही होगा दूसरे वाला जो आपका यहाँ पे सीट मटेरियल, तो ये प्रोजेक्शन जो हम लोगों ने क्रिएट किया है उसका टेक्निकल नाम क्या था, एम्बोसिंग टेक्निक की हेल्प से एम्बोसिंग बोल रहे थे। एम्बोसिंग टेक्निक से वो प्रोजेक्शन हम लोग यहाँ पे प्रोड्यूस कर रहे थे। उससे क्या हो रहा था कि जो हम लोग प्रोवाइड किया by providing the two sheets between the large side copper electrode, यहाँ पर भी देखा आपने कॉपर इलेक्ट्रोड ही चल रहा है।
हाई रेट ऑफ करंट जो होता है वो हम लोग सप्लाई करने वाले हैं। उसके बाद जो है after melting the metal at the projection, projection वाला ये वाला जो पोर्शन जो यहाँ पे निकला हुआ रहता था, ये जैसे मेल्ट होता मेल्ट होगा by switching off power supply, power supply को बंद कर देना है और एक्सटर्नल प्रेशर जैसे ही लगाएंगे अप्लाई, तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया कि नीचे वाला तो भैया इस तरीके से फ्लैट था और ये वाला यहाँ पे अभी क्या हो गया, मेल्ट हुआ है। तो जैसे ही प्रेशर लगाया जाएगा तो भैया ये चिपक के यहाँ पे नहीं लगता, वो वेल्डिंग हो जाएगी। तो उस तरीके से यहाँ नंबर ऑफ वेगेट्स नगेट्स, मतलब एक लार्ज नंबर ऑफ बड़ा कोई एक सीट अगर हमको अगर वेल्डिंग करना है तो बहुत सारे नगेट का जो फॉर्मेशन होता है वो पॉसिबल है प्रोजेक्शन वेल्डिंग के हेल्प से। और इसमें जो जो इंडेंटेशन, इंडेंटेशन की जो प्रॉब्लम आ रही थी, जो आपका वर्क पीस और इलेक्ट्रोड के बीच में आ रही थी, तो ये वाली प्रॉब्लम जो इसमें है नहीं रहती है, ठीक है। और लीक प्रूफ जॉइंट जो है इसमें भी पॉसिबल नहीं है। लीक प्रूफ जॉइंट एक ही वेल्डिंग में पॉसिबल था, जो मैंने आपको बताया था, कौन सा वेल्डिंग था वो याद करो दोस्त, अभी तो जस्ट पीछे पड़े हम लोगों ने, सीम वेल्डिंग था। ये भी यूज्ड फॉर मास प्रोडक्शन। अगर मान लो इस तरह से वायर मैश करना, इस तरह से बहुत सारे हमें क्या करना, नगेट फॉर्मेशन करना, तो ये हम लोग एप्लीकेशन प्रोजेक्शन वेल्डिंग के यूज़ कर लेते हैं। या तो हम लोग को अगर कोई ऐसा सीट मटेरियल है, उस सीट मटेरियल में बहुत सारा ज्वाइनिंग ऑफ थ्रेडेड स्क्रू और नट्स, उसमें अगर हम लोग को बहुत सी, उस सीट मटेरियल में अगर हम लोग को बहुत सारा क्या करना, ज्वाइनिंग ज्वाइन करना किसको, थ्रेड स्क्रू और नट्स को, तो उस केस में भी हम लोग प्रोजेक्शन वेल्डिंग का यूज़ करते हैं। क्लियर है। अब बात करते हैं फ्लैश बट वेल्डिंग। देखो ये वाला जो आपको मैंने बताया था कि वेल्डिंग जो होता है ना एक के दूसरा, तो ये हो गया लेफ्ट जॉइंट, ये अगर साइड बाई साइड रहता तो ये आपका हो गया बट जॉइंट, ये आपका जो होता है इस तरीके से वाला, ये क्या था, ये फिलेट जॉइंट। तो अब बट जॉइंट जो होता है, देखो यहाँ पर भी आपको इलेक्ट्रोड होल्डर दिख रहा होगा, ये आपका एक वर्क पीस, ये आपका दूसरा वर्क पीस दिख, दिख रहा होगा, ठीक है। इसमें भी क्या करता है भाई, इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई करते हैं, जिससे यहाँ पर जो है, यहाँ पर ये, ये वाला जो है रेजिस्टेंस के कारण यहाँ पर भी क्या होता है ना, हीट प्रोड्यूस होता है, इसमें भी हीट प्रोड्यूस होता है, फिर पावर सप्लाई ऑफ करके इन दोनों की इस तरीके से इधर प्रेशर अप्लाई करते हैं और यहाँ पर इस कॉन्टेक्ट यहाँ पर वेल्ड हो जाती है, ठीक है। इसमें करंट जो होता है कितना, अस्सी हज़ार एम्पियर हो गया आपका। वॉल्यूम की बात, वॉल्यूम की बात करेंगे जो यहाँ पे प्रोड्यूस हो रही है आपका ये वेल्डिंग, वेल्डिंग वाला जो पोर्शन करा था, तो वो कितना pi by four into D square into H, heat required melt के लिए M C delta T plus latent heat mass into L है, ठीक है। एल मतलब लेटेंट हीट, एच जी मतलब हीट का जनरेशन हो रहा है I square into R T, और एफिशिएंसी मतलब heat required to melt upon heat required to कितना जनरेट आपका जनरेट हो रहा है हीट, और डी जो है थिकनेस जो रहेगा वर्क पीस का रहेगा। तो देखो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो रहा था थियोरेटिकल हम लोग कंसेप्ट वो बात कर लेते हैं कि जो यहाँ पर टू वर्क पीस रहते हैं are provided between two electrode holder, तो देख ही लिया हम लोग। और इसमें भी जो supply high rate of current at the contact of two work pieces, जो टू वर्क पीस के जो कॉन्टैक्ट थे ना उसमें हाई रेट ऑफ मतलब करंट सप्लाई करते हैं, और heat will be generate due to the resistance के कारण। और after getting sufficient amount of heat generation, फिर यहाँ पर पावर सप्लाई को ऑफ कर देंगे और एक्सटर्नल प्रेशर लगाएंगे, तो उससे हमें क्या होगा भाई कि प्रोड्यूस होगा जॉइंट बिटवीन एंड्स, एंड के बीच में जो है वो जॉइंट प्रोड्यूस होगा। तो एक तो हम लोगों ने देखा कि पावर सप्लाई करके कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस में हम लोगों ने वहाँ पर जो है हीट प्रोड्यूस किया और दोनों तरफ से प्रेशर लगाया। लेकिन अब क्या होगा ना कि एक इलेक्ट्रोड जो ये होल्डर है, ये वर्क पीस एक को फिक्स रखना है और दूसरे को क्या करना है, यहाँ पे आर्क जनरेट करना है। और आर्क जनरेट जैसे ही हो जाएगा पावर सप्लाई ऑफ कर देना है। और उसका जैसे ही जो यहाँ पे हीट जनरेशन जो हुआ उसके कारण जो यहाँ पे बेस मटेरियल जो यहाँ पे ये एंड वाला जो पार्ट है ये जो मेल्ट होगा, उसके बाद किसी एक इलेक्ट्रोड होल्डर को क्या करना, इस डायरेक्शन में मूव करना और हमें जो है जो है जॉइंट को फॉर्मेशन कर लेना। तो इसमें सिंपल सी बात वही बताया गया है कि टू वर्क पीस जो होता है made in contact with each other by giving the power supply, और at the contact of work piece due to short circuit जो है आर्क जो है जनरेट हुआ, लेकिन continue the arc some gap यहाँ पर भी हम लोग मेंटेन रखते हैं, हमें पता ही है between the two work pieces and due to electric arc heat will be generated. ये पता है इलेक्ट्रिक हीट के कारण आर्क के कारण जो है आपका हीट तो जनरेट हुआ, और जैसे हमें सफिशिएंट अमाउंट ऑफ हीट मतलब प्रोड्यूस हो जाता है उस एंड वाला जो पार्ट रहता है आपका यहाँ एंड वाले पार्ट में, तो पावर सप्लाई को तुरंत ऑफ कर देना है और प्रेशर जो अप्लाई करेंगे किसी एक जो आपका इलेक्ट्रोड होल्डर जिस पे आपका ये बेस मटेरियल पे जहाँ पर यहाँ पर भी जो ये आपका मेल्ट हुआ होगा आपका एंड वाला जो पार्ट, उसके बाद जैसे इसको यहाँ पे ये कनेक्ट करेंगे प्रेशर लगा के तो ये आपका जॉइंट हो जाएगा। तो सब सोचते हैं सर ये यहाँ पर भी तो आर्क जनरेट की, तो क्या यहाँ पे आर्क वेल्डिंग है या नहीं? आर्क वेल्डिंग इसलिए इसको नहीं बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम कंटिन्यूसली आर्क थोड़ी जनरेट कर रहे हैं यार। आर्क वेल्डिंग में आप देखो कि वहाँ पर जो वेल्डिंग का प्रोसेस होता है वो कंटिन्यूसली आर्क, यहाँ तो सिर्फ आर्क हमने जनरेट किया और आर्क इसलिए जनरेट किया कि हीट का जो है भैया वहाँ पे प्रोड्यूस किया जाए, और हीट प्रोड्यूस होने के बाद तो यहाँ पर हम प्रेशर लगा रहे हैं मैकेनिकली, ठीक है, उसके कारण यहाँ पर जॉइंट का फॉर्मेशन हो रहा है। और आर्क वेल्डिंग में जो आपको आर्क कंटिन्यूसली चाहिए ही चाहिए वेल्डिंग करने के लिए, क्लियर है। तो इसलिए इस इस कंडीशन में भी इसमें बताया गया है कि अगर हमको ज्वाइनिंग करना रहेगा, एल्यूमिनियम हो, कॉपर हो, low carbon steel, end to end to produce a butt joint, तो उस केस में हम लोग फ्लैश बट वेल्ड का यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं इलेक्ट्रोस्लेग वेल्डिंग। देखो ये स्लेग वाला जो टर्म होता है ना, मैंने आपको बताया कि स्लेग जो होता है ये इम्प्योरिटीज़ होती है। ये इम्प्योरिटीज़ जो होती है, मान लो क्या होता है कि यहाँ पर आपको दिख सकता है ये वाला जो वायर दिख रहा है ना, ये क्या है, इलेक्ट्रोड है। तो ये आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से दो बहुत बड़ा गैप आपको दिख रहा होगा और इस गैप को हमको पूरा फिल करना है, इस गैप को पूरा फिल करना है, मतलब वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन में ये धीरे धीरे आपको नहीं लगता है कि जैसे जैसे ये जो वायर है ये मेल्ट होगा, तो जैसे जैसे ये वायर आपका मेल्ट होने वाला है, ये मेल्ट होके ये नीचे नीचे से भरते चला जाएगा, इस तरह से भरते चला जाएगा, फिर धीरे धीरे एक टाइम ऊपर चला जाएगा। तो अब बात आती है कि भाई इस इलेक्ट्रोड को कैसे मेल्ट किया जाए। एक तो पावर सप्लाई हम लोगों ने दे दिया है ये गैप हमको, और इसका जो हम लोग देखेंगे यूज़ होता है पचास से ट्वेंटी टू हंड्रेड एम एम, जैसे सिर्फ वेल्डिंग जब होता है जो बहुत बड़े थिकनेस थिकनेस को हमको ज्वाइंट करना रहता है तो वहाँ पे इलेक्ट्रोस्लेग वेल्डिंग की यूज़ किया जाती है। और इसमें डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी का यूज़ इसलिए किया जाता है क्योंकि आपको पता होना चाहिए रिवर्स पोलैरिटी में जो आपका इलेक्ट्रोड होता है वो पॉजिटिव होता है, वर्कपीस होता है निगेटिव होता है। निगेटिव होने के कारण ज़्यादा इलेक्ट्रोड जाए इलेक्ट्रोड जो जाते हैं वो आपके ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं कहाँ पे जाएंगे, वो जाएंगे आपके इलेक्ट्रोड पे जाएंगे। तो हीट जो होता है टू बाई थर्ड हीट कहाँ पे प्रोड्यूस होने वाला है, डायरेक्ट करंट रिवर्स पोलैरिटी में आपका इलेक्ट्रोड में। तो इलेक्ट्रोड जो मेल्ट ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा मेल्ट होगा, मतलब डिपोजिशन रेट जो है ज़्यादा होगा डीसीआरपी में, तब ना डिपोजिशन रेट ज़्यादा होने से तब ना ये वाला गैप हमको जल्दी से जल्दी भर सकते हैं मेरे भाई। लेकिन बात आती है कि हीट को कैसे प्रोड्यूस किया जाए। ठीक है, ये जो आपका कंटिन्यूसली जो वायर आप फीडिंग कर रहे हो ना मेरे भाई दोस्त, तो ये जो कंटिन्यूसली वायर फीडिंग कर रहे हो तो सबसे पहले तो ये कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है, क्योंकि ये कंज्यूम होने वाला है, ये मेल्ट होने वाला है। तो ये जैसे ही हम लोग यहाँ पर टच करेंगे तो एक आर्क जनरेट हुआ, ठीक है। उस आर्क जनरेट होने के कारण ये जो इलेक्ट्रोड है वो क्या हो गया, मेल्ट होना स्टार्ट हुआ। मेल्ट जैसे स्टार्ट होने हुआ तो ये जो आपका फ्लक्स होता है ना, फ्लक्स आपको पता है कि इलेक्ट्रोड में ही आपका फ्लक्स लगा हुआ रहता है, तो फ्लक्स के साथ रिएक्शन करके वो क्या बना लेता है, स्लेग बना लेता है। क्या बनाता है, स्लेग। स्लेग जो होता है भैया एक तरह का इम्प्योरिटीज़ है। तो स्लेग बना लिया आपका, स्लेग बना ली। अब क्या होने वाला है, तो नीचे रहेगा मोल्टन मेटल और ऊपर में क्या रहेगा भैया, ये स्लेग आ गया। स्लेग भी लिक्विड के फॉर्म में रहता है, ऊपर में आपका जो है इस तरीके से स्लेग रहेगा, ठीक है। अब ये स्लेग जो है जैसे ही इस आर्क के कांटेक्ट में आएगा, आर्क आर्क के कांटेक्ट में आएगा तो क्या हो जाता है, शॉर्ट सर्किट होता है। और इसी शॉर्ट सर्किट के कारण जो है एक हाई रेजिस्टेंस के कारण, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब जो आपका स्लेग जो है इस कांटेक्ट में आया, किसका, उस आपका आर्क के कारण, इलेक्ट्रिक आर्क के कांटेक्ट में आया है, जिसके कारण जो है रेजिस्टेंस के कारण वहाँ पे हीट का प्रोडक्शन होता है। और कंटिन्यूसली क्या होता है, ये जो स्लेग जो रहता है ना, स्लेग हमेशा ऊपर में रहता है और उसके नीचे में हमेशा मोल्टन मेटल जो रहता है, और कंटिन्यूसली इस वायर को हम लोग फीड करते चले जाते हैं। और स्लेग के नीचे जो हम लोग रेजिस्टेंस के कारण हीट का जो प्रोडक्शन किया है, आर्क तो स्टार्टिंग में जनरेट हुआ, उसके बाद ये आर्क खत्म भी हो गया। आर्क कब खत्म हो गया, जब आर्क इलेक्ट्रिक आर्क जब वो स्लेग के साथ कॉन्टेक्ट में आता है तब जो आपका आर्क जो होता है वो गायब हो गया। स्टार्टिंग में वो इलेक्ट्रोड को मेल्ट करने में हेल्प किया था और इलेक्ट्रोड जो है फ्लक्स के जो मटेरियल होता है, मोल्टन मेटल जो था, उसके साथ रिएक्शन करके फ्लक्स बनाए, वहीं तक उस आर्क का काम था। वो आर्क जब स्लेग के साथ जैसे ही उसने कॉन्टैक्ट में आया तो वहाँ पर रेजिस्टेंस के कारण भैया वहाँ पे हीट का प्रोडक्शन हुआ, ठीक है। और वो कंटिन्यूसली हम लोग इस तरीके से सप्लाई करते जाते हैं उस इलेक्ट्रोड को, और वहाँ पर जो ये स्लेग के नीचे में जो पूरा हीट का प्रोडक्शन हुआ उसके कारण ये जो आपका जो वायर होता है, आपका इलेक्ट्रोड वायर जो रहता है, ये कंटिन्यूसली जो आपकी मेल्ट करते चली जाती है। और ये वाला जो पूरा गैप इस तरह से धीरे धीरे पूरा हम लोग थिकनेस वाला पूरा इस तरीके से क्या कहते हैं फिल कर देते हैं। ये चीज़ आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो यहाँ पर वही बताया गया होगा कि ज्वाइनिंग अगर मैं हाई थिकनेस प्लेट को करना है इन वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन, कि नीचे से ऊपर की ओर जा रहे थे, पहले नीचे भरेगा तो ना ऊपर तरफ भरेगा भाई मेरे, तो this technique can be used. Arc जो है जनरेट किया गया कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड और वर्कपीस के बीच में पहले, उसके बाद melting the electrode material liquid metal can be produce, मतलब इलेक्ट्रोड को मेल्ट करके हमने लिक्विड मेटल जो है प्रोड्यूस कर लिया। अब वो किसके साथ रिएक्ट हो रहा है, ये रिएक्ट हो रहा है भैया फ्लक्स के साथ, और ये प्रोड्यूस कर देगा, जैसे फ्लक्स जो होता है उसके साथ रिएक्ट करके प्रोड्यूस कर देगा क्या, स्लेग प्रोड्यूस कर देगा। जैसे स्लेग आपका प्रोडक्शन हो गया और जैसे ये जो स्लैग है, स्लैग कहाँ पे रहेगा, नीचे रहेगा मोल्टन मेटल, उसके ऊपर में रहेगा स्लैग रहेगा। जैसे ये स्लैग जो रहता है ये कांटेक्ट में आ जाता है, किसके कांटेक्ट में आने वाला है, ये कांटेक्ट में आएगा आपका with electric arc. Due to short circuit electric arc जो रहता है will be vanished, वो शॉर्ट सर्किट के कारण गायब हो जाएगा। एंड जो हीट जो generation will be continued due to resistance of the किसका, स्लैग। तो due to resistance of the जो स्लैग के कारण जो होता है कंटिन्यूसली इस मोल्टन मेटल के नीचे में जो हीट का जो यहाँ पे जनरेशन होते रहेगा और यहाँ पर कंटिन्यूसली हम लोग इलेक्ट्रोड को जो क्या करते हैं फिल करते रहते हैं और ये इलेक्ट्रोड जो होता है मेल्ट होते होते धीरे धीरे पूरा जो आपका गैप रहता है थिकनेस का वो भर देता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है लिक्विड मेटल जो होता है सॉलिडिफाइड, सॉलिडिफाई कैसे होगा, पहले नीचे से जैसे जैसे भरेगा तो उसके बाद धीरे धीरे ऊपर में सॉलिडिफाई होगा ना, तो बॉटम टू टॉप जो है वो सॉलिडिफाई होता है in vertical upward direction. Question पूछा जाएगा भाई ज्वाइनिंग अगर हमें करना है high thickness slab in ship welding के केस में तो कौन सा वेल्डिंग का टेक्निक यूज़ करने वाले हैं हम लोग, electro slag welding. Fabrication of करना press frames and rolling mill stand का, उसके इसमें भी हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पूरा हम लोगों ने पढ़ा देखा कि जो स्पॉट वेल्डिंग है, स्पॉट वेल्डिंग में टोटल इसका चार साइकिल थे, स्क्वीज साइकिल, वेल्ड साइकिल और होल्ड साइकिल और ऑफ टाइम। तो उन चार साइकिल में जो है लेफ्ट जॉइंट जो हम लोग यहाँ पर फॉर्मेशन कर पा रहे थे, नगेट जॉइंट पर फॉर्मेशन कर पा रहे थे, बट इसके यहाँ पर जो होती है हम लोग क्या नहीं कर पा रहे थे, लीक प्रूफ जो है जॉइंट जो है वो नहीं कर पा रहे थे। उस लीक प्रूफ जॉइंट करने के लिए हम लोग कहाँ पे चले गए, सीम वेल्डिंग के में चले गए। वहाँ पर भी दो इलेक्ट्रोड थे लेकिन वो कॉपर के थे, वो रोलर थे, यहाँ कंटिन्यूसली कॉन्टैक्ट होने के कारण यहाँ पर जो है लीक प्रूफ जो है जॉइंट पॉसिबल हो गया। जैसे कि जो टैंक वैंक होते हैं आपके फ्यूल के सिलेंडर हो गया, घरों में जो यूज़ करते हैं वहाँ पर सीम वेल्डिंग के हेल्प से उसको जॉइंट किया जाता है। फिर हमने देखा भाई हमें मास प्रोडक्ट मतलब मास प्रोडक्शन में हम लोग को नगेट चाहिए, तो उसके केस में हम लोग ने क्या देखा, प्रोजेक्शन वेल्डिंग देखा। प्रोजेक्शन वेल्डिंग में क्या बनाया जाता था भाई, उसमें बहुत सारे नगेट्स इसमें प्रोजेक्शन बनाए जाते थे और उसको फिर इलेक्ट्रिक सप्लाई करके वहाँ पर उसको हीट प्रोड्यूस करके फिर बाहर से प्रेशर, प्रेशर लगा के उसको फिर वहाँ पे प्रोजेक्शन वेल्डिंग जो है किया जा रहा था। वो वो सब सारा चीज़ क्लियर हो गया। फिर हम लोग देखा flash butt welding, flash butt welding में देखा कि भाई किस तरीके से हम लोग बाहर से इसमें भी हीट पहले प्रोड्यूस करते हैं, उसके बाद किस तरह से प्रेशर लगा के वेल्डिंग कर रहे थे एंड टू एंड। फिर हम लोग देखा इलेक्ट्रो स्लैग, इलेक्ट्रो स्लैग सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए इसमें ये हो जाता है क्योंकि जो स्लैग रहता है ना, इसी स्लैग के कारण जब वो इलेक्ट्रिक आर्क के कॉन्टैक्ट में आता है तो रेजिस्टेंस के कारण जो कंटिन्यूसली हीट का प्रोडक्शन होते रहता है और इलेक्ट्रोड जो रहता है उस गैप में जाते रहता है, इलेक्ट्रोड मेल्ट होते होते धीरे धीरे उस गैप को फिल कर देता है। और हाई थिकनेस जैसे शिप वेल्डिंग के केस में जो होता है इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग की यूज़ करते हैं। तो ये हमारा रेजिस्टेंस वेल्डिंग जो है कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं सॉलिड स्टेट वेल्डिंग, और मुझे लगता है तीन लेक्चर लगेंगे पूरे वेल्डिंग को कंप्लीट करने में, ठीक है। I hope आप सब लोग सारे लोग नोट्स बना रहे हो और लेक्चर का यार फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर देना आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। और इसका जो लेक्चर का जो आपका पीडीएफ का नोट्स वो कहाँ पे मिलेगा, ATS CLASSES के नाम से जो आपका Telegram channel पे उस पर जाना और जो पीडीएफ है वहाँ पर उसको डाउनलोड करके आप आराम से नोट्स बनाओ और तैयारी करो, ठीक है। और तैयारी अच्छे से करो यार, क्योंकि एट द एंड आपके हाथ में अभी क्या है, वैकेंसीज निकालना आपके हाथ में नहीं, आपके हाथ में है प्रिपरेशन करना। तो बहुत सारे लोग आप लोगों में जो जेई की तैयारी कर रहे होंगे वो अभी जेई का भी एग्जाम नेक्स्ट मंथ में देने वाले हैं, एक्सपेक्टेड डेट अक्टूबर में ही आने वाला है। तो इसलिए आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो। और सबसे बड़ी गलती जो बच्चे करते हैं, टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाते। मेरे भाई ये गलती नहीं करना, आपको टेस्ट सीरीज़ हमेशा लगाते रहना। अगर टेस्ट सीरीज़ अगर लगाते रहोगे ना तो कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी जो होता है एग्ज़ाम हॉल में जो प्रेशर बिल्डअप होता है ना माइंड के ऊपर, वो झेलना सीख जाता है। और बहुत एक कोई अगर होशियार बच्चा है लेकिन टेस्ट सीरीज उतना लगाता नहीं है और एग्ज़ाम का प्रेशर अगर वो एग्ज़ाम हॉल में नहीं झेल पाता है तो भले ही उसको बहुत ज़्यादा नॉलेज है, उसने बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर लिया होगा और टेस्ट सीरीज़ प्रैक्टिस नहीं करने के कारण उसका एग्ज़ाम नहीं निकलता। लेकिन अगर कोई एवरेज बंदा है, कुछ भी पढ़ता है, वो बंदा तुरंत टेस्ट सीरीज़ में क्वेश्चन लगाता है। और टेस्ट सीरीज़ में जैसे क्वेश्चन लगाओगे आप देखोगे कि आपके किस कहाँ पे कंसेप्ट जो आपके वीक है, कौन सा सेक्शन में आप ज़्यादा गलती कर रहे हो, फिर वो उसको इम्प्रूव करेगा। और एग्जाम हॉल में जो एक प्रेशर जो बिल्डअप होता है उसको आप धीरे धीरे ओवरकम करने का प्रैक्टिस जो होता है टेस्ट सीरीज़ की हेल्प से ही करते हो। तो इसलिए टेस्ट सीरीज़ लगाना यार बहुत ही कंपलसरी हो जाती है अगर आपको लाइफ में सक्सेस लेना है। और यही यार दो साल तीन साल अभी जो भी आपका फेज़ चल रहा है, जल्दी से जल्दी जॉब ले लोगे, आप ही की लाइफ के लिए अच्छी बात रहेगी, क्योंकि आने वाले टाइम में फिर आप ही की जो लाइफ एक सिक्योर हो जाएगी, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। So guys thanks for watching this video.